हेलो दोस्तों, हमारे वीडियो में आपका स्वागत है। आप इस वीडियो में बहुत सारे हैवी मंगलसूत्र का डिज़ाइन देख रहे हैं, जो बहुत ही खूबसूरत और लेटेस्ट डिज़ाइन है। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको Bangles का भी डिज़ाइन देखने को मिलेगा इस वीडियो में, जो बहुत ही खूबसूरत और हेवी डिज़ाइन है और बिल्कुल लेटेस्ट डिज़ाइन है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। हिंदू समाज में हम शुरू से सुनते आ रहे हैं कि कमर के नीचे सोना नहीं पहना जाता है। कमर के नीचे सोना पहनने से अशुभ होता है। ये कितना परसेंट सच है, आइए इस वीडियो में हम बारीकी से समझते हैं। सोने के गहने हिंदू परंपरा में भी विशेष महत्व रखता है। सोना हिंदू परंपरा का एक हिस्सा है और ये गहने कई पदार्थों से बने होते हैं, परंतु सोना, चांदी, हीरे के बने गहने अधिक संख्या में प्रचलित हैं। अक्सर शादीशुदा महिलाएं सोना चांदी के गहने पहनती हैं। जहां ये सोने के गहने महिलाओं की सुंदरता में चार चांद लगा देते हैं, वहीं ये गहने ऊंची जगह पर ना पहने तो अनेक प्रकार की समस्या भी पैदा कर सकते हैं। हिंदू मान्यताओं के अनुसार सोने के बने गहने कमर के नीचे नहीं पहना जाता है। कमर के नीचे सोने पहनने से कई प्रकार की परेशानियां भी पैदा हो सकती है। आइए जानते हैं कि सोने के गहने कमर के नीचे पहनने से क्या नुकसान होता है। स्वर्ण आभूषण शरीर के गर्मी और चांदी के आभूषण शरीर में शीतलता प्रदान करता है, इसलिए कमर के ऊपर स्वर्ण आभूषण और कमर के नीचे चांदी के आभूषण पहनने से शरीर का तापमान संतुलित रहता है। इससे शरीर के कई तरह की बीमारियां नहीं होती, जबकि केवल स्वर्ण आभूषण पहनने से शरीर में समान ऊर्जा का फ्लो बना रहता है। इसके चलते शरीर में कई तरह की बीमारियां पैदा हो सकती है। हमारे समाज में सबके घरों में पैसा और धन भरा हो तो कहा जाता है कि लक्ष्मी माता हमारे घर में वास करती है। सोना और चांदी भी भरा हो तो ऐसा कहा जाता है। आइए धार्मिक कारण भी जान लेते हैं कि आखिर कमर के नीचे सोना चांदी क्यों नहीं पहना जाता है। सोना भगवान विष्णु का बेहद प्रिय है, क्योंकि स्वर्ण लक्ष्मी का स्वरूप होता है और सोने के बने गहने पैरों में जैसे पायल, बिछिया आदि पहनने से भगवान विष्णु सहित अन्य देवताओं का भी अपमान होता है। चूँकि सोना लक्ष्मी का स्वरूप है, इसलिए इसे कमर के नीचे पहनने से भगवान विष्णु लक्ष्मी का अपमान समझा जाता है और कमर के नीचे स्वर्ण आभूषण पहनने वाले खुद भगवान विष्णु नाराज हो जाते हैं। भगवान विष्णु के नाराज होने से कई तरह की समस्या पैदा शुरू हो जाती है। धीरे धीरे लक्ष्मी रूठ कर चली जाती है। परिणाम स्वरूप घर में घर परिवार में कई तरह की परेशानियाँ शुरू हो जाती है। इसलिए हिंदू समाज में या हमारे कोई भी समाज में कमर के नीचे सोना नहीं पहना जाता, आभूषण नहीं पहना जाता है, क्योंकि ये अशुभ माना जाता है। इसलिए सोने के गहने हम कमर के नीचे नहीं पहनते हैं। ऐसे ही जानकारी और लेटेस्ट डिज़ाइन देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। अभी आप Bangles का डिज़ाइन देख रहे हैं जो हेवी है और बहुत ही खूबसूरत और यूनिक डिज़ाइन है। आप इस वीडियो में चूड़ी टाइप का भी डिज़ाइन देख रहे हैं जो आठ पीस या बारह पीस भी है, जो बहुत ही खूबसूरत है और लेटेस्ट डिज़ाइन है। हम ऐतिहासिक मंदिरों में भी देखते हैं कि मूर्ति सोने के बने होते हैं और सोने के ही गहने पहनाए गए होते हैं। इसलिए हम कमर के नीचे सोना नहीं पहनते हैं, क्योंकि हम कमर के नीचे सोना पहनते हैं तो हमें ऐसा माना जाता है कि भगवान भी गुस्सा हो जाते हैं, इसलिए कमर के नीचे हम गहने, सोने के गहने नहीं पहनते हैं। तो कैसा लगा ये जानकारी प्लीज़ कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए हमारे वीडियो को और बताइए कि आपको इसमें से कौन सा डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगा। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। धन्यवाद।